हेलो गाईज, विलकम है आप लोगों का देखिए हम लोग आज वेक्टर स्पेस को आगे कंटेन्यू करते हुए उसके एक्जामपल में यह देखेंगे कि सेट ओफ मैट्राइस में कौन-कौन सा मैट्रिक्स वेक्टर स्पेस बनाता है और कौन वेक्टर स्पेस नहीं बनाता ठीक है तो इसमें जो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं वह है नंबर वन में हम बात करेंगे जेनरल मैट्रिक्स का ठीक है जो एक जेनरल मैट्रिक्स है जिसमें कोई खास प्रोपार्टी रही है ठीक है तो इन जेनरल अगर मैं इन जेनरल बात करूं ठीक है तो इन जेनरल ठीक है एक set of matrix हम लोगे ले देते हैं set of matrix ठीक है जो आपका set of matrix होता है m cross in order का ठीक है और हम लोगे देते हैं इसके एलिमेंट्स हैं वो हैं from set of complex number ठीक है तो यह होगे तुम्हारा तो यह जो है क्या vector space होगा definitely यह vector space होगा is a vector space ठीक है यह vector space होगा चुकि यह vector space के जो सारे properties हैं जो मैंने आपको definition में बताया हुआ उसको satisfy करेगा over अब देखिए field क्या क्या ले सकते हैं तो field आप definitely ले सकते हैं do cùng आपको जो भी लेना होगा वह इसका field और वह इसका में बना सकते हैं over real number बना सकते हैं over seat of rational number बना सकते हैं वहर सेट ओफ रेशनल नंबर प्राइम पी बना सकते हैं ठीक है इन सब पर यह भेक्टर रेश्पिस बनेगा विकाउज क्या यह सारा जो सेट्स है यह सब क्या है सब फिल्ड सेट अब यहीं पर जैसे हमनों कुछ-कुछ बात कर लेते हैं जैसे माँ लिए एक एक शांपल मौन दें है थीक है एक्जांपल नहीं होगा कि आपको एक क्लेक्शन दिया हूआ है let, ठीक है, माल यह आपको vector define किया हुआ है, set of, set of matrices of order 2, ठीक है, where elements A, B, C, D, are from set of complex number, ठीक है, then, question है, कि is, क्या भी जो है, आपका एक vector space होगा, is a vector space over set of rational prime 3, क्या इसमें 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 होगा, तो definitely इसका जो answer होने वारा है, वो क्या होगा, वो होगा, yes, क्यों, इसलिए कि हमारा यह एक general matrix है, ठीक है, जिसमें कोई खास property mention नहीं है, तो एक matrix है, तो वो सारा property satisfy करता है, और जहां तक हमनों देख रहे हैं, q root 3 को, जो हमारा field लिया गया है, ठीक है, तो q root 3 क्या है, यह आपका subset है, sub field है, set of complex number का, ठीक है, तो चुकि यह sub field है, set of complex number का, therefore, यह आपका vector space बनाएगा, ठीक है ना, इसी तरीके से मान लीजिए, एक मैं और question देता हूँ, ठीक है, क्या, कि जिसे, हमनों suppose करते हैं, कि B जो है, वो क्या है, वो set of matrices है, two cross two order का, ठीक है, over rational number, ठीक है, तो इसका answer क्या होगा, इसका answer आप मुझक को, comment में बताईएगा, चुकि मैंने आपको काफी इसके बारे में पढ़ाया हुआ है, और अगर आपने मेरा पहले का lecture नहीं देखा, तो आप देख लिए, बहुत ही simple इसका answer है, ठीक है, यह vector space होगा, तो आप answer दीजिएगा, क्यों होगा, और अगर vector space नहीं है, तो क्यों नही नंबर से लिए जा रहे है, ठीक है, तो rational नंबर से इसके elements लिए जा रहे हैं, और यह पूछ रहा है, क्या यह vector space फॉर्म करेगा, ओवर R, आर में क्या यह vector space फॉर्म करेगा, तो आपको बताना है, तो बहुत simple answer इसका होगा, ठीक है, यह आप मुछ को comment में करके बताईएग यह तो वह कि general matrix का बात, ठीक है, अब हम लोग यहाँ पर बात करेंगे, उन matrices का, जिसके पास special properties होती है, ठीक है, तो यह मूँ नीचे move करते हैं, आदिकते हैं, कि special case में क्या क्या condition हो सकता है, ठीक है, चलिए आईए देखिए, तो हम लोग का यहाँ से, जो है second number start हो रहा है, second number, ठीक है, आपको, यहाँ पर हम लोग कुछ-कुछ matrices लिखेंगे, और यह बात करेंगे, कि क्या यह वो actor space बनाएंगे, कि नहीं बनाएंगे, ठीक है, जैसे, मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, पहले आपको define कर देता हूँ, ठीक है, let, हम लोग भी जो ले रहे हैं, वो ले होगा complex set, ठीक है, तो इस case में हम लोग बात करेंगे, different properties पर, different property based matrices पर, ठीक है, इसमें सबसे पहले जो हम लोग बात कर रहे हैं, वो है हमारा A number, ठीक है, diagonal matrix, ठीक है, अगर भी हमनों का diagonal matrix है, अगर MN जो है, वो आपका क्या हो, वो आपका हो, डाइगनल मैट्रिक्स, ठीक ह है, MN अगर हमारा diagonal matrix है, तो diagonal matrix किस तरह का होता है, ठीक है, जैसे माल लेजिए, like हम लोग ऐसा ले लेते हैं, ठीक है, अगर हम लोग M2 लिखें, तो इस तरह का लिखेंगे, A, 0, 0, A, ठीक है, अब हमको यह पता है, कि जो भी, यहाँ पर, चुके, same होना जरूरी नहीं है, हम लोग B ले लेते हैं, ठीक है, 0, B, अब यहाँ पर जो भी A और B है, वो कहां से है, वो आपका set of complex number से है, तो आप बताइए, कि क्या यह vector space form करेगा, ठीक है, तो देखिए, definitely यह vector space form करेगा, इसका answer क्या आने वाला है, yes, it is vector space, ठीक है, it is vector space, यह vector space बनाएगा, चुकि यह vector space के सारे properties को follow करेगा, आप कोई भी दो diagonal matrix को add कीजेगा, तो आपको diagonal matrix ही मिलने वाला है, scalar multiplication से भी कोई फरक नहीं पड़ेगा, और जो other properties है, वो भी आपको satisfy करेंगे, ठीक है, ओके, B निमर देखते है, B निमर देख लेते हैं हम लोग, अगर हमारा MN क्या है, इसी तरीके स से, scalar matrix है, ठीक है, scalar matrix, तो, scalar matrix किस तरह का होता है, scalar matrix होगा, आपका, आपका, अगर हमनों दो order का बात करें, तो, scalar में क्या होता है, आपके diagonal के elements, equal हो जाते है, ये 0, 0, 1, ठीक है, तो आपको ए कहां से लेना है, set of complex से लेना है, जैसा हम इना define किया है, जैसे उपर में ये vector space थ है, हम लोग बात करते हैं, third number में, lower triangular matrix ले लिया जाए, या ले लिया जाए, upper triangular matrix, ठीक है, ओके, ये lower triangular matrix है, ये upper triangular matrix है, ये सब कुछ मैंने आपको matrices के chapter में, lecture में पढ़ाया हुआ है, आप जाकर के वहाँ पर देख लेंगे, ठीक है, जैसे सपोस कीजिए, माल लेजिए, के मे matrix alike है, हम लोग अगर हम लोग इसको three order में लिखें, M3, तो इस तरह का ये matrix होगा, ठीक है, A100, फिर यहाँ पे कुछ भी ले ले लेते हैं, A2, A3, 0, and 00, हम लोग का, यहाँ पे A4, ठीक है, अच्छा, यहाँ पे भी कुछ ले सकते हैं, जैसे माल लीजी, यहाँ पे A4 ले ल जो आपका फिलहाल lower triangular है, तो जो AI लिया गया है, वो set of complex number है, ठीक है, और यह हम लोग का जो है, यह lower triangular matrix हमने लिया है, इसी तरीके से आप अपर triangular matrix भी ले सकते हैं, तो बताएए यह क्या vector space बनाएगा, ठीक है, तो definitely इसमें भी कोई तरह का problem नहीं आने वाला है, आप दो lower triangular क को add करेंगे, तो lower ही आएगा, इस केलर multiplication से भी कोई different फरक नहीं होगा, ठीक है, और सारे properties को यह satisfy करता है, इसलिए यह क्या होगा हमारा बेटर स्पेस बनाएगा, ठीक है, इसी तरीके से आप माल लीजिए, ले लेते हैं, strictly lower triangular matrix, ठीक है, यह आप लेते हैं, strictly upper triangular matrix, ठीक है, य strictly अब हम लेते हैं, तो क्या होता है, जी समाल लीजिए, like इस तरह का ले रहा हूं मैं, मैं सपोस कि यह, मैं M3 ही लेता हूँ, upper triangular matrix, ठीक है, तो यह हमारा इस तरीके से होगा, चुकि यह strictly है, तो डैंगल, जो डैंगल का element है, वो 0 होगा, 0, A1, A2, 0, 0, 0, A3, 0, 0, ठीक है, तो जो हमारा strictly upper triangular होता है, उसमें diagonal element 0 होता है, सिर्फ strictly upper का element आपको मिलेगा, ठीक है ना, बतर जो principal diagonal है, उसके उपर का element मिलेगा, principal diagonal और उसके नीचे कोई element नहीं मिलेगा, तो यह हमारा strictly upper triangular matrix है, ठीक है, यहाँ पे जो AI लिए गये है, वो set of complex numbers से है, तो फिर आप बताईए क यह बहतर स्पेस बनाएगा, तो yes, यह बहतर स्पेस बनाएगे, जो बहतर स्पेस बनाएगे, उसके बारे में कोई आपको खास tension नहीं होगा, ठीक है, उसको सारे properties को follow करेंगे, जब नहीं बनाएगे तब हम वहाँ पे देखेंगे properties के साथ में कि कौन सा property वो fail कर जाता है, आप यह सब देख रहे हैं, जो आपको एक्जाम समें भी काफी काम आएगा, और आप इसको बहुत आसारी से याद अच्छेप्ट में है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इनिम्बर देख लेते हैं, ठीक है, इनिम्बर में माल लिए, आपको लिया हुआ हुआ है, ठीक है, ब हम लोग non-principal diagonal matrix भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं, non-principal diagonal matrix, ठीक है, दोनों यही चीज़ है, तो इसको अगर हम लोग देखें, तो इसमें आपको मालूम है कि यह कैसा matrix होता है, यह होता है, आपका set of matrix A, ठीक है, आई, J, ओके, और यहाँ पे हम equal to N plus 1 होगा, ठीक है, और I equal to J होगा, जो कि सिर्फिर diagonal element होगा, ठीक है, अब बाकी उसके इलावा जो element है, वो 0 होगे, इस तरीके से इसको define किया जाता है, ठीक है, तो अगर हम इसको as a example देखें, तो इस तरह का matrix आप ली सकते हैं, जैसे मैं अगर M3 ले लूँ, ठीक है, त जीरो, जीरो, ए, ठीक है, फिर यहाँ पे 0, B, 0, C, 0, 0, तो आप देखिएगा, कि यहाँ पर जो non-principle, इसका diagonal है, ठीक है, non-principle diagonal, यानि यह उल्टा वाला, तो इसमें ही सिर्फ non-zero element है, बाकी में 0 element है, ठीक है, तो यहाँ लोगों को दिख रहा है, ओके, अब आप यहा देखेंगे, कि जो मेरा, जैसे यहाँ पर हम लोगों लिखा है, कि A, I, J, equal to 0, होगा, ठीक है, I, equal to J, होगा, और I, J, I, plus J, equal to N, plus 1, होगा, ठीक है, तो आप जैसे देखेंगे, जो position है element का, वो क्या है, जैसे यह जो position है, यह हमारा A, 13, ठीक है, तो A, 13, फिर यह जो position है, A, 22, और यह जो position है, यह है A, 31, तो आप suffix को add करेंगे, चाहिए 3, plus 1 को add करें, आप 2, plus 2 को add करें, या 1, plus 3 को add करें, तो आपको 4 मिलता है, 4 यानि क्या, जो इसका order है 3, ठीक है, तो 3, plus 1, यानि N, plus 1, मिलता है, तो इसको देखें, प्रोपर्टी को satisfy करता है, ठीक है, ओके, और सिर्फ इसी के लिए non-zero element आपको मिलेगा, तो यहाँ पर I, plus J, equal to N, plus 1, लिखा हुआ है, ठीक है, जिसके लिए non-zero elements होंगे, बाकी जो element है, जहाँ पर I, equal to J, होगा, ठीक है, वो भी आपका zero होगा, और A, I, J, आपको in general सब zero मिलने वाला है, ठीक है, तो यह हमारा जो है non-diagonal, backward diagonal matrix है, इसके बारे में भी हम लोग यही जानते हैं, कि इसके भी आप सब कुछ करेंगे, और करके आप देखेंगे, तो कोई फरक पड़ेगा नहीं, सारे properties को यह satisfy करेगा, और yes, it is also form a vector space, ठीक है, यह भी आपका vector space बनाता है, ठीक है, तो यह सारे matrices को मैंने आपको बताया हुआ है, और अकसर जो exam होता है, तो exam में यह हमारे लिए important हो जाता है, ठीक है, यह वाला चीज, चूकि exam में आपको set of matrices बना करकर कर देता है, आपको समझना होता है, कि आपको actually कौन सा matrix दिया है, ठीक है, यह कौन सा matrix है, आपको जब आ जाता है समझ में, तब फैसल करना easy हो जाता है, कि यह vector space form करेगा, कि नहीं form करेगा, ठीक है, clear है, अच्छा, चलिए, और हम लोग देख लेते हैं, कुछ-कुछ, जैसे माल लीजिए, next आगे बढ़ते हैं, चलिए, ठीक है, कुछ और matrices हम लोग देखेंगे, तो f number जैसे देखिए, अगर हम लोग बात कर ठीक है, आप यह ले ले, या, skew symmetric भी आप यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है, अगर आप ले लेते हैं, skew symmetric matrix, ठीक है, skew symmetric matrix, ठीक है, तो इन दोनों के case में, क्या vector space यह बनाएगा, तो देखिए, दोनों vector space बनाएगा, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूं, इसको, yes, both form vector space, ठीक जैसे हम लोग अगर symmetric matrix का बात करें, तो इसमें जो matrix होता है, set of A, वो क्या होता है, वो इस property को follow करता है, ठीक है, और skew symmetric, जो है, वो set of A है, जिसमें, यह property follow होता है, ठीक है, तो हम लोग देखेंगे, कि अगर हम लोग, दो element ले ले ले, ठीक है, vector space में, तो दो symmetric matrix का sum, जैसे symmetric matrix, ठीक है, तो क्या sum of two symmetric matrix भी एक symmetric matrix होता है, तो आप देख सकते हैं, इसको, ठीक है, जैसे मान लेजिए, मैंने ले लिया, ठीक है, दो को भी matrix हम लोग ले ले लेते हैं, okay, a, हमने a लिया, और b लिया, ठीक है, अब देखिए, अब a जो है, वो a का transpose है, और b क्या है, अब b है मेरा, b का transpose, ठीक है, तो हम लोग इसको, finally, फिर इस तरीके से लिख सकेंगे, ठीक है, कि a plus b का transpose, ठीक है, तो हम लोग ये देखते हैं, कि अगर u plus b, अगर u मेरा, जो है, symmetric matrix है, ठीक है, जैसे, इसको हम लोग कोई ले ले लेते हैं, फेक्टर न, इसको b1 कर देते हैं, इसको कर देते हैं, भी 2, ठीक है, तो अगर याद रखिएगा, अगर a और b, अगर belong करता है, भी 1 में, ठीक है, तो हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोग का जो सम है a plus b ये भी क्या है ये भी आपका भीवर में आ जा रहा है ठीक है चुकि a plus b का ट्रांस्पोज जो है वो आपका ये इक्वल हो जाएगा तो ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है ठीक है तो दोनों का सम भी आएगा इसी तरीके से आप अगर कोई जो करेंगे स्कल्डर मल्टिप्लिकेशन में भी क्या होता है अव्भा ए ट के एक्वल हो जाता है ठीक है औरल्फा अमीरा धीमड्र है तो αelfा ए भी मेरा भीवन का हमींबर होना चाहिए तो यानि कि alpha A transpose आपका भीवन का मिवर होना चाहिए तो आ तो जा रहा है है थे है ना।ब यह देखना है कि alpha A का power और हम्मोड़ transpose करते हैं तो alpha e VISTA होता है यानि आपको तो यह भी यहां पर satisfy कर जा रहा है ठीक है तो इसी तरीके से में देखेंगे कि skew symmetric में भी हमारा same case लगेगा तो skew symmetric हो या symmetric हो दोनों हमारा क्या है filter space बनाता है ठीक है ओके अच्छा इसके बाद हमों देखने वाले हैं हर hem3 के बारे में जो हमारा हर्मीशन है या excuse vermisyan है क्या वो भी टोटर एस पेस बनाएगा ठीक है तोनेश्म लोगे आते हैं देखते हैं एच नंबर क्या हमारा है कि हर मीशिन मेट्रिक्स होगा ठीक है हर्मीशन या तो हमनों ले ले लेते हैं SQ Hermitian, ठीक है, SQ Hermitian Matrix, ठीक है, इसमें क्या होता है, इसमें आपको पता है, Hermitian के अगर आपको बात करें, तो इसमें क्या होता है, कि हमारा जो A star है, वो A की इकवल होना चाहिए, यानि A का conjugate का transpose A की इकवल होना चाहिए, ठीक है, यह Hermitian होता है, और SQ Hermitian में होता है, कि यह माइनस A के इकवल होता है, यानि देखी, यह असल में आप देखेंगे, तो यह कहीं न कहीं, जो है, रियल केस में, ठीक है, अगर हम लोग ओभर रियल बात करें, तो यह SQ matrix के जैसा है, और उभर रियल, अगर हम लोग बात करें, तो यह क्या है, यह symmetric matrix के जैसा है, ठीक है, इस इकवलेंट टू, symmetric matrix, और यह आप जानते हैं, जैसे symmetric और SQ symmetric matrix था, तो याद रखिएगा, कि हम लोग यह देखे थे, कि vector space में, ठीक है, अभी म यह देखे थे, कि जो symmetric है, जो SQ symmetric है, यह आपका क्या है, यह आपका vector space है, र-vector space ठीक है, तो चुकि यह over real work कर रहा है यह भी याद रखिएगा कि हम लोग इसको यह जानेंगे कि यह vector space होगा yes, is a vector space is a vector space but कब over r अगर real लेंगे तब तो यह vector space होगा but चुकि हम लोग यहाँ पर complex state में बात कर रहे हैं तो complex state में no it is not a vector space यह vector space नहीं भी हो सकता है मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है over complex state यह दिखी important है कि कहाँ पर होगा कहाँ पर नहीं होगा ठीक है, over real क्यों होगा, चुकि over real लेंगे बात करते हैं तो यह just symmetric और excuse symmetric हो जाता है, जो हम लोग देख चुके ठीक है, बट हम लोग अगर हम लोग बात करें over complex number तो over complex number हम लोग देखेंगे तो यह एक property को satisfy नहीं करेगा किसको, जो scalar multiplication का property है scalar multiplication ठीक है property property not satisfies यह satisfy नहीं करता है, मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे ठीक है, जिसे देखिए suppose कीजिए, कि मैं ले लेता हूँ कि भाई, ए जो है वो मेरा जैसे भीवन का element, जैसे लोग उपर ले रहा है ठीक है ना, अगर ए भीवन का element है तो क्या होना चाहिए, तो होना यह चाहिए कि अगर हम लोग alpha A ले, ठीक है तो वो भी मेरा, क्या हो जा है भीवन का element हो जा जा है alpha मेरा field से हो ठीक है, अच्छा यहाँ पर field क्या है, हमारा complex number अब देखिए, ठीक है अगर हम alpha A का star निकालते है alpha A का star तो इसका value क्या होता है, इसका value होता है alpha bar A star ठीक है, चुकि क्या है आपका alpha field है, तो field का element पर bar लगेगा, ठीक है और यह आप नहीं लिख सकते alpha A star, इसके equal नहीं लिख सकते है क्यों, चुकि आपका जो alpha है वो belongs to complex number है और complex number में, जो है किसी कभी conjugate उसके equal नहीं होता ठीक है, हाँ, जबकि आप यहाँ पर यह लिख सकते थे यहाँ पर आप alpha A bar A star को, आप alpha A star लिख देते, कभ अगर alpha मेरा real number होता तो real number अगर होता तब तो वो काम कर जाता अब चुकी देखिए, यह आपका hermition matrix है, तो A star अपका A है तो यहाँ से आपका यह आ रहा है कि this is not equal to alpha A, ठीक है तो यानि, alpha A star मेरा भीवन में lie नहीं कर रहा है ठीक है, ओके तो जो second property है vector space का वो यहाँ पर exist नहीं करता है इसलिए यह vector space यहाँ पर नहीं बनाएगा, ठीक है, ओके अच्छा, यह तो हो गया देखिए, कि vector space कौन बना रहा है, कौन नहीं बना रहा है हाना, देखिए, set of matrices set of matrices, ठीक है over complex number C, हाना not a vector space over complex number set, complex set C, ठीक है देखिए, कौन कौन है इसमें जो example बनेगा जैसे अब हम बताएं, कि अगर हम ले लेते हैं orthogonal matrix, ठीक है orthogonal matrix ठीक है, तो मैंने orthogonal matrix के बारे में आपको पढ़ाया हुआ है कि orthogonal matrix क्या होता है यह होता है, आपका set of A, such that A into A transpose, ठीक है या A transpose into A is equal to क्या होना चाहिए identity matrix होना चाहिए, यह हमारा होता है, set of orthogonal matrix, ठीक है इसमें आप देखिए, जैसे A और B belongs to W, ठीक है यह मैंने लिया, तो therefore क्या होगा, यहां से दोनों property आगा कि A, A transpose ठीक है, यह भी आपका identity होगा और B, B transpose यह भी आपका identity होगा, ठीक है, अब हम देखते हैं कि क्या इन दोनों का sum भी W में होगा तो now A plus B निकाल लेते हैं A plus B, ठीक है इसको देखने के लिए हम लोग यह चीज़ देखेंगे कि क्या A plus B भी इसको satisfy करेगा तो उसके लिए हम लोग यह देखेंगे कि A plus B A plus B का transpose, यह क्या आता है ठीक है, ओके तो यह हम देखेंगे, तो देखेंगे, यह हो जाएगा A plus B multiply करें तो A A transpose plus A B transpose plus B A transpose plus B B transpose अब यह देखेंगे अब कभी भी आपका इसके equal नहीं आने वाला इसके, आप इसको सोचेंगे, जैसे A A transpose यह तो मेरा identity है, तो यह मेरा identity N हो जाएगा, ठीक है पलस यह मेरा बच रहा है, A B transpose plus B A transpose, यह भी आपका identity है, यह भी identity हो गया, तो यह तो यह तो identity है, लेकिन यह कभी भी आपका, ठीक है, आप सोचेंगे कि identity के बराबर ही आएगा, इसे कोई ज़रूरी नहीं है, तो यह तो जीक है, इस not need not be an identity और अगर यह identity नहीं होता, तो याने कि हमको यह वाला जो result है, जो जो है, दो matrix के लिए अलग-अलग exist कर रहा था, वो दोनों के sum के लिए exist नहीं कर रहा है इसका मतलब यह है, कि आप यहां से बोल सकते हैं, कि A plus B, ठीक है, need not belongs to W, तो A plus B भी W में belong करेगा, ऐसा नहीं है, तो जबकि बेक्टर स्पेस के लिए ज़रूरी है, कि अगर आप दो बेक्टर ले रहे हैं, उसका sum भी बेक्टर में होना चाहिए, ठीक है, तो इसका मतलब है कि यह आपका बेक्टर स्पेस नहीं बनाएगा, ठीक है, need not be a बेक्टर स्पेस बेक्टर स्पेस, ठीक है, यह बेक्टर स्पेस हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है, ओके, तो यह बात हम लोगों को देखना है, अच्छा, कुछ-कुछ कंडिशन एक्जाम में दिया रहता है, तो कभी कबार वो कंडिशन अगर आपको गिवेन है, जैसे हाँ, आपको लिख दिया अलग से कि भीया, इसका सम आइडिटिटी है, दोनों का, तब अगर लिख दिया, तो हम लोगो वहाँ पर बोलेंगे कि हाँ यह वेक्टरे स्पेस बनाएगा, लेकिन अगर नहीं लिखा, तो इन जेनरल यह वेक्टरे स्पेस नहीं होगा, और चुकि हमको जेनरल कंडिशन पर ही बात करना होता है, तो हम लोग यहाँ पर इसको बोलेंगे कि यह वेक्टरे स्पेस नहीं है, ठीक है, ओके, तो C में भ और्थोगोनल मैट्रिक्स और गिन्हों कुछ मैट्रिक्स को देखेंगे जिसके बारे में जाना काफी जरूरी है चुकि एक्जाम पॉइंट आपको मैट्राइस के बारे में अच्छे से इल्मिनेट करने आता हो आना होना चाहिए ना ऑप्षन ताकि आप निजेट कर सेखें ठीक है से कंड देखेंगे हम लोग से के इसी तरह का हे उनीटेरी मैट्रिक्स एग अच्छा इंटेरी मैट्रिक्स क्या होता है तो कुछ उपर ही कि जैसा है आप जानते हैं और पर अगहां ए इस्टार बिचार ए यह आपका आइड़ ना रियल में और ना ही complex में यह vector space है तो यह not vector space होगा not vector space over set of complex number या over set of real number ठीक है अच्छा number 3 number 3 जो बहुत important है वो मैं बात करूँगा वो है singular matrix ठीक है singular matrix okay singular matrix देखे singular matrix में हम लो कर देते हैं यह होता है कि क्या होना चाहिए ठीक है एक वो क्या होना चाहिए वो होना चाहिए जीरो यह आपका singular matrix है ठीक है लेकिन देखिए आप इसको देखेंगे ना तो यह definitely क्या है यह not a vector space यह vector space नहीं होगा क्यों इसको आप सिधा के example से देखिए ठीक है जिससे मान लीजिए मैं जो है दो मैट्रिक्स लेता हूँ ठीक है दो अलग-अलग matrix a भी जीरो होना चाहिए और determinant b भी जीरो होना चाहिए ठीक है चलिए यहां सब्सक्राइब ले लेते हैं कि let a जो है मेरा matrix है ऐसा देखिए 1 1 2 2 देखने है इसका determinant 0 है अच्छा और b जो matrix है वह मैं ले लेता हूँ इस तरीके से 1010 इसका determinant 0 है ठीक है अभी दोनों को add कीजिए now दोनों को जब हम add करेंगे a plus b तो हमों की देखेंगे क्या आजाएगा यह आपका आजाएगा 2 यह वन ठीक है यह आपका आजाएगा 3 यह आपका आजाएगा 2 ठीक है अब देखिए अब इसका अगर आप determinant निकालते हैं a plus b का determinant तो क्या आजाएगा 2 2 जा 4 3 1 जा प्लस भी सिंग्डर नहीं रहा याने a plus b अब W का मेंबर नहीं है तो दो सिंग्डर मैट्रिक्स का सम हमेशा सिंग्डर नहीं होता तो यहां पर जैसे इसको स्वाट में अगर बोलेंगे स्वाट में ऐसे आप बोलेंगे ठीक है सम आफ क्या बोलेंगे सम आफ टू तो इस तरीके सा देखिए काउंटर एक्जाम्बल के जड़ी आप जो है आपको मजा आएगा ठीक है इस तरीके से करिएगा जैसे हम लोग अभी कर रहे हैं ठीक है इस तरीके सा मनें बात करेंगे तो फोर नंबर जो सेट ओफ नौंसिंगूलर मैटराइस है ये भी आप डाट बल सकते हैं कि भाईया हाँ ये भी क्या होगा जैसे उपर हुआ ये भी आपका नॉटे वेक्टर स्पेस होगा दो आप नॉन सिंगूलर मैट्रिक्स लेंगे उसका सम करेंगे तो वह सिंगूलर नहीं होगा ये जरूरी नहीं है ऐसा एक्जांपन लिया जा भी काउंटर एक्जांपल ले सकते हैं ठीक है ओके किलियर है तो आई होग आपको ये समझ में आ रहा है ठीक है जिसे अब लोवर ट्रेंगुलर अपर ट्रेंगुलर के भी आप बात करेंगे तो अगर काउंटर एक्जांपल अगर आप लेंगे काउंटर एक्जांपल ठीक है किसका जैसे मान लीगे दो लोवर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स है ठीक है अच्छा मैंने आपको अच्छा लोवर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स और अपर ट्राइंगुलर मैट्रिक्स के या मैंने आपको बिताया था कि ग्याओंता है एक्रश बिस 14 डाघ्र रैएंगुलर मैट्रिक्स सब्रहस फान सब्सक्राइए नौर एंदर हाय थे उसमें कि कि अक्षा कभाधिक त्रीक मेर्स में लुट अजि की सित्व एक बीट्रों रहें अझ्टीक आफ नीचे का घालें आपके एकror भी में नोर्मल मैंट्रिक्स के बारे में इसमें leaks बारे में ही है ठीक है बतलब कि यह not necessarily equal to identity होता है तो यह आपका normal matrix हो जाएगा तो normal matrix में हम लोग यह देखे थे कि जो हमारा orthogonal और unitary matrix है ठीक है वो भी तरह का normal ही matrix है यहाँ पर एक चीज़ भी याद रखेगा यहाँ पर मैं result ली देता हूँ ठीक है ना यह result भी आपके काम आएगा result क्या देखिए हमारा जो और्थोगोनल matrix है every every orthogonal ठीक है and unitary और जो unitary matrix है हमारा unitary matrix is a normal matrix ठीक है यह एक normal matrix है ठीक है इसलिए लुए normal matrix है कि आप देखते हैं कि चाहे और्थोगोनल हो चाहे युणिटेरी हो यह दोनों तो आपका equal ही होता है ठीक है ना और अर्थोगोनल उभर रियल पे यह equal हो जाएगा युणिटेरी में यह दोनों matrix है तो हर और्थोगोनल और युणिटेरी मेट्रिक्स क्या है एक आपका normal matrix है बट converse is not true यहाँ आप देख पा रहे हैं बट converse is not true लेकिन converse जो है यह सही नहीं है या ऐसा आप नहीं बोल सकते के भईया हर normal matrix क्या है और्थोगोनल है या तो युणिटेरी है ठीक है ओके तो अब देखिए चुकि हम लोग यह देखे थे कि important matrix होता है वह हमारा idem potent matrix ठीक है तो यह हम लोग आपको पता है कैसा होता है set of a such that क्या कि आप a का square करेंगे तो आपको a ही मिलेगा यह होता है idem potent matrix ठीक है तो idem potent matrix में भी आप दिखिएगा कि यह भी आपका vector space नहीं बनाएगा कैसे नहीं बनाएगा दिखिए मैं आपको बता रहा हूं जैसे suppose कीजिए कि हम दो elements ले लेते हैं a और b ठीक है तो दोनों का sum करेंगे तो दूनों का जब sum करेंगे तो sum करने से क्या आएगा यह आजाएगा आपका a plus b into a plus b ठीक है sum कीजिये Sum करने से आपका आता है a square plus a b plus b a plus b a square ठीक है अब देखिए, आपका जो यहां से a square है, वो तो a है, ठीक है, और जो b square है, वो आपका b है, इसको आप a लिख देंगे, ठीक है, a b plus b a, यह आपका बच जाएगा, इसको आप लिख देंगे b, ठीक है, तो अब यह, क्योंकि हमारा 0 नहीं given है, ठीक है, 0 given नहीं है, तो यह simply जाएगा, a plus b हो जाएगा, a plus b के बरावर नहीं होगा, अगर यह 0 नहीं है, ठीक है, तो याने, हम यह देख रहे हैं, कि a plus b का square, a plus b के equal नहीं आया, यह भीटर स्पेस नहीं होगा, याने आप 2 matrix को भी लें, 2 item potent matrix का sum भी item potent हो, यह जरूरी नहीं है, ठीक है, इस तरह की बा item potent matrices, need not be item potent, ठीक है, दो item potent का sum भी item potent हो, ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है, अच्छा, ठीक है, यहाँ में कुछ condition है, जिसे माल लिए, कभी को वहर एक्जाम में क्या करता है, जैसे एक्जाम में आपको ऐसा किया, कि आपको बोल दिया, ठीक है, is a vector space, एक option देदेगा, ठीक है, कब, when, जब मेरा a b equal to minus b a है, तो अगर यह दे देता है, तो आपका देखी correct हो गया, इसलिए कि अगर आपका a b equal to minus b a करेगा, यह फिर 0 हो जाएगा, और अगर यह 0 हो जाएगा, तो फिर यह भेलो आपका a plus b के बराबर आ जाएगा, यानि a plus b का जो square था, ठीक है, वो आप important कोई खास फर्क नहीं आएगा, ठीक है, लेकिन वहाँ पे भी आएगा, वहाँ पे भी k का value है, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि यह आपको देने से हो जा रहा है, इसलिए कि अगर यह हमको दे भी देता है, तो जैसे हम लोग के a का square करेंगे, ठीक है, तो हम लोगों को पता है कि अगर आप k a का square करते हैं, ठीक है, तो k पर जो power आ जाता है, वो क्या आ जाता है, वो order of matrix के बराबर आ जाता है, ठीक है, जैसे scalar multiplication आप करें, ठीक है, स्कैलर मल्टिप्लिकेशन, स्कैलर मल्टिप्लिकेशन होना property चेक करेंगे, तो वो होगा हमारा k a का, अगर आप square करेंगे, तो माल लेजिए a मेरा in order का है, if a जो है वो आपका in order का matrix है, तो यह क्या होगा, यह क्या होगा, यह हो जाएगा, ठीक है, तो अब यहाँ पर k का power n, तो यह मेरा simply k a आना चाहिए, na, simply क्या आना चाहिए, k a square आना चाहिए, यानि अगर हम लोग, जाहिर सी बात है, कि अगर हम लोग item potent का बात कर रहे हैं, ठीक है, और a अगर मेरा कोई vector है, तो क्या होना चाहिए, k a भी मेरा vector होना चाहिए, यानि a का square अगर a है, तो k a का square सकते हैं तो के इन जो है आपका के बराबर है तब काम होगा ठीक है तो यह तब ही possible है के इन आपका के पर हमनों चेक करेंगे, तो अगर ये लिग भी देता है, तो इससे लिग देने से हमारा ये सफिसियंट नहीं है कि हम लोग बेटर स्पेस को कलेब कर देंगे, तो इन जनल तो बेटर स्पेस नहीं है, ठीक है, लेकिन अगर कुछ कंडिशन लिखता है, तो आपको फिर आगे आपको समझ में आ रहा है, कि हम लोग जब कोश्चन हमारे सामने होगा, तो हम ज्यादा बेटर वे में कर पाएंगे, कि हमको कैसे करना है, बस मैं आपको एक यहाँ पर आइडिया देता हूँ, ठीक है, इसी तरीके से 7 नंबर में माल लीजिए, आपके पास में है, इन वोल प्रूटरी मैट्रिक्स है, ठीक है, तो यह क्या होता है, तो यह आपको पता है, यह सेट आफ मैट्रिक्स होता है, जिसमें क्या होता है, जिसमें आप एक स्क्वाइर करते हैं, तो आइडिटी के एक वाल आ जाता है, ठीक है ना, जैसे हम लोग उपर देखते आ रहे हैं, इसका भी हम लोग एक्जामपल देख सकते हैं, कि ये बेक्टर स्पेस इन जेनरल तो नहीं बनाएगा, जैसे हम लोगों ने ऊपर किया था, ठीक है, इसी तरीके से, अगर माल लिए मेरे पास मैं निल पोटेंट मैट्रिक्स है, निल पोटेंट, ठीक है, तो आप जैसे उपर में करते आ रहे हैं, हम फिर भी यहाँ पर यहीं देखेंगे, कि ये भी बेक्टर स्पेस नहीं होगा, सिंपल आप देख सकते हैं, कि दो जो है निल पोटेंट का सम, आलवेज निल पोटेंट नहीं होता, ठीक है, आप बोल सकते हैं, सम आफ टू निल पोटेंट, निल पोटेंट, नीड नौट भी निल पोटेंट, ठीक है, निल पोटेंट हाँ, दो ठो निल पोटेंट लेंगे, उसका सम भी निल पोटेंट हो जाए, यह जिरूरी नहीं है, जैसे देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ सेमाल लिए एक हम ले लेते हैं 0100 ठीक है A और एक हम ले लेते हैं B को 0010 ठीक है ओके तो अब देखिए अब इन दोनों का अगर हम सम करेंगे A पलस B तो यह क्या आजाएगा तो यह आपका आजाएगा 01 और 10 आजा रहा है देख रहे हैं तो अब यह क्या है यह हमारा निल पोटेंट नहीं है नोट निल पोटेंट ठीक है यह निल पोटेंट नहीं है जबकि यह तो आपका निल पोटेंट था इसलिए निल पोटेंट थ कि कि यह दिखी अपका होगया है i2 non diagonal i2 इसका पता है आपको कितने स्कुक्राइर करेंगे जई रू नहीं नहीं होगा हाँ हई यह आपको क्यों किया हमारा तरह से निल प्रचंझ है इंद आपको पता है कि हम रहे त्रिक्री अप्र है एक निल्、 देखा तो आपको इसे दोनों नहीं है घृसर कर लेते हैं ह। तो और यहां डेका जोबी हम लोग ने देखा तो अगर आप फॉड में उयाद रखना चाहते हैं तो याद रख सकते हैं ठीक है यसे रहाओ पास में इध्र फ्रेखों आधू राज़े से कि हमारे पास मिटिवी इधर थी कि वह हमारे पास में डाइगेनल मैट्रिक्स थीक है जिसको लु नोवर प्राइम भी बोलते कि इसी तरहते से लोगाड रंगलर था ठिकन अपर रैंगलर था ठीक है फिर हम दूँग ये देखे कि जो है इस्टिकली लोगाड रैंगलर मैैं भी है ठिक है और कि अपक्षमेजदी के से हमारा स्केलर मैं TR nawet तहसे तरीक है फिर हम नोगों ने फिर हम लोगों ने देखा, skew hermition matrix, ठीक है, तो skew hermition और इसको थुसालक कर दीजिएगा, यह थोड़ा सा special case में जाएगा, तो इसको हम लोगों अलग कर देते हैं, ठीक है, चुकि यह over real हम लोगों ने देखा था, कि भेक्टर स्पेस तो होता है, भेक्टर स्पेस नहीं हो जाता, अच्चा हम लोगों यह इधर matrix देखा, कुछ special matrix हम लोगों ने इधर भी देखा है, त्थेम यह था बेंब देखा, ठीक है इसी तरीके से हम लोग उने नॉर्मल मैट्रिक्स देखा ठीक है या हम लोग बोल सकते हैं कि हम लोग और्थोगुनल मैट्रिक्स देखे और्थोगुनल और हम लोग फिर इसी तरीके से यूनिटरी मैट्रिक्स देखे ये की हैंा तुक है, यह सब सारा मैट्रिस जो हम लोग देखे हैं तो इस लोग यह लोग इसमें नहीं बनाता धे, घृक है इक्ushingosion में हमको जी एक्जामस में हमको आप्चन Hazard Consultbernime कर計法 तो बड़ा साथ, आपको यह राना है, सचीत राना है, ठीक है, कॉंस्स राना है, ओके, जब कि यहां पे देखी, यहां हम लोगों ने यह देखा था, कि अगर हम लोग ओभर रियल बात करें, ओभर रियल, तो ओभर रियल जो है, यह सारा ही मैट्रिक्स आपका क्या करता है, स तो complex में सिर्फ इतना, सिर्फ इतना, ठीक है, यानि यह हर्मिशन है, इसको हम लोग छोड़ देंगे, यह नहीं, बाकी इतना जो है, आपका क्या करता है, over set of complex क्या है, is a vector space, एक vector space बनाता है, ठीक है, तो यह आपका as a conclusion भी याद रहेगा, ठीक है, तो I hope आपको mattresses का जो example था वो समझ में आ गया, ठीक है, बहुत सारे examples से vector space का पर बड़ा chapter है, तो और भी example ले करके हम लोग हाएंगे, ठीक है, इससे पहले, मैं आप से फिर से request करूँगा, कि subscribe अगर नहीं किया, तो कर लिजेगा, ठीक है, इसको share करना है, चुकि एक platform मनेगा, competition क्या, तो आप लोग अच्छे से discussion में अगर अभी कर पाएंगे, अच्छे-चे doubts आते हैं, जितना gathering होंगा, अतना doubts आएगा, ठीक है, तो share कीजिए, और अच्छा लगा तो like भी ज़रू कीजिए, और कोई भी issue होगा, तो comment करके बताईएगा, ठीक है, गहीं भी कुछ mistake होगा, तो उसको मैं फिर किलर करोंगा, ठीक है, चले मिलते हैं, नेक्स्ट लेक्चर तब तक के लिए, थैंक्यू